हाय ऑल, कैसे हैं आप सब? I hope that आप सब बहुत बढ़िया होंगे और बहुत मजे से अपनी लाइफ जी रहे होंगे और सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा होगा, राइट? तो अगर चल रहा है तो बहुत बढ़िया। अब आपको क्या करना है, आपको अपना पेन और कॉपी अपने साथ रखना है क्योंकि हमने पढ़ाई शुरू करनी है, राइट? तो इसी नोट के साथ मैं आप सबका फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Scoreplus Foundation में। मैं हूँ प्रियंका, जिसके साथ मिलकर आप Biology पढ़ने वाले हैं, राइट? तो यस, यू ऑलरेडी नो, काफी लोग मुझे जानते हैं और जो नहीं जानते इट्स फाइन, अब आपको पता लग जाएगा कि हम कौन है, राइट? तो जैसे कि आप Scoreplus के साथ जुड़ चुके हैं, आपने इससे पहले वाले भी वीडियोस देखे होंगे और आपको इतना पता लग गया होगा कि हम एक न्यू चैप्टर के साथ चल पड़े हैं जिसका नाम है Improvement in Food Resources। और हम ये देख चुके हैं कि इस Improvement in Food Resources की हमें नीड क्या है। अगर मैं बोलूं कि हमने अब तक क्या चीजें ऑलरेडी डिस्कस कर ली हैं तो वो है बेटा नीड, राइट? और हम देख रहे हैं कि how we can actually improve the food resources, right? कैसे हम इन Food Resources में इंप्रूवमेंट ला सकते हैं। और इसी चीज में हमने स्टार्ट किया था दो चीजों से, ठीक है? We know that हमें दो तरीके से फूड जो है वो मिल सकता है, एक क्रॉप बेस्ड होता है और एक एनिमल बेस्ड होता है, जिसके लिए हम एनिमल हस्बेंड्री स्टडी करेंगे, राइट? तो हमने स्टार्ट किया था किससे? अपने आप से, है ना? मतलब कि ऑब्वियसली हमने खुद पढ़ना शुरू किया था, लेकिन हमने पढ़ाई शुरू करी थी आज पहली बार प्लांट से, राइट? तो यूजुअली हम अपने आप को पहले कंसिडर करते हैं कि चलो ठीक है, हम ह्यूमन बीइंग के बारे में पढ़ेंगे या हम एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम प्लांट्स को इंपॉर्टेंस देते हैं। लेकिन इस बार हमने प्लांट से स्टार्ट किया, यानी कि हमने क्रॉप प्रोडक्शन बेटा स्टार्ट किया है। और हमने इससे पहले वाले सेशंस में ये कवर कर लिया है कि क्रॉप जो होते हैं वो क्या होते हैं, है ना, कितने टाइप के हमारे पास क्रॉप्स हैं एंड किस क्रॉप के लिए कौन सा सीजन जो है वो अवेलेबल होता है। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके आगे वाले टॉपिक के साथ, जिसमें हम ये देखेंगे कि हम कैसे उन क्रॉप्स की प्रोडक्शन में इंप्रूवमेंट ला सकते हैं, because obviously हमारा मकसद ही यही है, चैप्टर का नाम ही यही है, Improvement in Food Resources, right? तो अगर आपने अभी तक पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो वो जल्दी जल्दी कवर कर लीजिए, so that you will get the idea that कि क्रॉप क्या होते हैं। क्योंकि अगर यही नहीं पता होगा, आपको यही नहीं पता कि हमें ये क्यों चाहिए, Improvement in Food Resources क्यों चाहिए, तो फिर कोई मतलब नहीं है ना इस चीज को स्टडी करने का। अब बोलोगे मैम हमें तो नंबर चाहिए पेपर में, इसलिए पढ़ रहे हैं हम। So that is obviously the motto, क्योंकि हमें तो भाई पढ़ना ही है और नंबर लाने हैं, है ना। तो we are there for you, और नंबर के लिए वो सेशंस भी इंपॉर्टेंट है। So look at that and then we are going to continue with today's topic that is about improving crop yields, कि हम अपनी क्रॉप की जो यील्ड है, मतलब कि फसल की जो पैदावार है, वो कैसे बढ़ाएँ या फिर कैसे इंप्रूव करें, है ना।
तो उसमें हमारे पास तीन तरीके हैं मेजरली, जिसमें अगर आप देखें तो हमारे पास आ जाता है crop variety improvement, मतलब कि हम क्रॉप की वैरायटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। अब वैरायटी को भी ना हम अलग-अलग पैरामीटर्स में इंप्रूव कर सकते हैं, है ना। और वही पैरामीटर्स जो हैं वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर अपना टॉपिक है that is crop variety improvement, this is something जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम बात करें इंप्रूविंग क्रॉप यील्ड की, तो हमारे पास क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट भी आता है कि हम कैसे कैसे क्रॉप्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं और उसमें क्या-क्या चेंजेस ला सकते हैं जिससे कि हमारी जो क्रॉप है वो इंप्रूव हो। And last and lastly crop protection management, क्योंकि ऑब्वियसली फसल उगाओगे तो कीड़े मकोड़ों को थोड़ा दे दोगे खाने के लिए, कोई भी इंसेक्ट आके खा जाए या कोई भी पेस्ट आके खा जाए तो वो हमको नहीं चाहिए ना। हमें चाहिए कि जो हम उगा रहे हैं वो हमारे लिए रहे, क्योंकि हमें पता है जो है, जो पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है एंड उनको ही तो हमने फीड करना है। तो ऑब्वियसली हमें प्लांट को, अपने क्रॉप्स को अलग-अलग इंसेक्ट और अलग-अलग कैलामिटीज या फिर जो भी चीजें हो रही हैं उन चीजों से बचाना है, ठीक है। तो हमने यही सारी चीजें जो है बेटा डिस्कस करनी है। And let's just start with very first thing, that is crop variety improvement. और जब हम बात करते हैं crop variety improvement की, तो इसकी क्या नीड है, है ना। अब इसकी नीड जो है बहुत सिंपल है भाई, किसी को खाना दे रहे हैं, मान लो तुम्हारे घर में कोई गेस्ट आ रहा है तो उनके लिए आप अच्छा खाना देंगे ना, ऐसा तो नहीं है कि कुछ भी बना के खिला दिया। तो ऑब्वियस सी बात है, हमारा जो improvement in food resources का पर्पस है वो ये है कि जो अपनी बढ़ती हुई पॉपुलेशन है हम उनको फीड कर सकें, सस्टेनेबल तरीके से फीड कर सकें कि उन्हें जो हम दे रहे हैं वो उन्हें भी मिल जाए और आगे आने वाली जो अपनी जनरेशन हैं उनको भी मिल जाए। Apart from that, apart from that हम ये भी इंश्योर कर रहे हैं कि जो हमारी क्रॉप है बेटा वो कम से कम मेहनत में अच्छी फसल दे जाए, अच्छा नंबर दे जाए या फिर अच्छी क्वालिटी जो है वो दे जाए, right. So this is something that is actually happening here, right. तो इसी में अगर हम चीजें देखें तो यहाँ पे अलग-अलग फैक्टर्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल है अपनी crop variety को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। तो जब हम crop variety improvement की बात कर रहे हैं तो वैरायटी को हम किन-किन टर्म्स में इम्प्रूव कर सकते हैं, that is something जो इन फैक्टर्स में हम गिनते हैं। तो जब हम बात करेंगे कि कौन-कौन सी चीजें हो सकती हैं, तो यहाँ पे ऑब्वियसली हम चाहेंगे कि हम ज्यादा से ज्यादा जो फसल है वो उगाएँ, राइट, मतलब कि हायर यील्ड। अब जो उगा रहे हैं उसका सिर्फ पर्पस यही नहीं है कि ज्यादा उगाना है, राइट, उसके साथ साथ हमें ये भी इंश्योर करना है कि जो हम उगा रहे हैं उसकी क्वालिटी अच्छी हो, मतलब कि improved quality should be there.
देन उसमें ऑब्वियसली जो अलग-अलग हमारे बायोटिक एंड एबायोटिक चीज़ें होती हैं, मतलब कि कुछ नेचुरल हैं, है ना, कुछ नॉन लिविंग चीज़ें हैं, मतलब कुछ लिविंग है कुछ नॉन लिविंग है, इनकी वजह से तो क्रॉप पे कुछ ना कुछ असर होता होगा ना। तो हम चाहेंगे कि प्लांट पे उस चीज का असर ना पड़े, तो इसीलिए बायोटिक एंड एबायोटिक रेजिस्टेंस जो है हम वो डेवलप करेंगे ताकि अल्टीमेटली हमारी क्रॉप की जो वैरायटी है वो इंप्रूव हो जाए। देन हम ट्राई करेंगे कि जो उसका मैच्योरिटी ड्यूरेशन है वो चेंज कर सके और हम देखेंगे कि हम इसमें क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं प्लांट से। मैच्योरिटी ड्यूरेशन हमने क्या करना है इसमें, राइट? प्लांट की मैच्योरिटी ड्यूरेशन बढ़ानी है, कम करनी है, और जो करना है वो क्यों करना है, ठीक है। एंड देन एग्रोनॉमिक ट्रेट्स जो है वो डिजायरेबल होना चाहिए। ऑब्वियसली अगर हम प्लांट ग्रो करेंगे तो हमें चाहिए ना कि ठीक है ये पौधा सुंदर भी दिखना चाहिए। लेट्स से अगर, अगर फूल के पौधे का ले लें एग्जाम्पल, है ना, तो हम बोलेंगे भाई ये जो पौधा है ना ये सुंदर होना चाहिए, मतलब कि अच्छे से सुंदर सुंदर से फूल आने चाहिए। अब ऐसा तो नहीं है कि तुम चाहोगे कि प्लांट हमारा एकदम लकड़ी जैसा दिख रहा है और फूल उगे हुए हैं। आप ये भी चाहेंगे ना कि फूल के साथ साथ उसमें हरी हरी पत्तियां हो, प्लांट दिखने में प्यारा लगना चाहिए। तो वो आपके डिजायरेबल बेटा ट्रेट्स हैं जो आप उस प्लांट में खोज रहे हैं कि फूल भी दे, खुशबूदार फूल दे, ऊपर से इसमें हरे हरे पत्ते हों, तो अल्टीमेटली एक ये बहुत सुंदर ऑर्नामेंटल प्लांट बन जाएगा जिसे हम डेकोरेशन के पर्पज से यूज कर सकते हैं, राइट। तो वो क्वालिटीज जो हमको चाहिए वो होते हैं बेटा डिजायरेबल ट्रेट्स। एंड एग्रोनॉमिक की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पे एग्रीकल्चर से रिलेटेड बात हो रही है और हम डील करेंगे और आज हम डिस्कस करेंगे कि एग्जैक्टली इसमें क्या-क्या ट्रेट्स जो हैं वो आते हैं और हम क्या बात कर रहे हैं जब हम एग्रीकल्चर से रिलेटेड चीजें बोल रहे हैं, ठीक है। And lastly wider adaptability, obviously चीज है, जितने भी क्रॉप्स हमने उगाए हैं, है ना, अब तक अगर आपने देखा हो जैसे आलू है तो आलू ऐसा तो नहीं है ना कि सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक ही जगह पे उग रहे हैं, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ इंडिया में ही हो रहा है, बाकी दुनिया में कहीं आलू ही नहीं उगते, उगते हैं ना। तो ये जो आलू है ये वाइडर अडेप्टेबल जो है, है मतलब कि ये यहाँ भी हो सकता है, ये वहां पे भी हो सकता है, अलग-अलग जगह में इसकी अडेप्टेबिलिटी है कि ठीक है मुझे तुम यहाँ से वहां भेज दो, मैं जो है उस माहौल में ढल जाऊंगा, राइट। तो माहौल में ढलना is something wider adaptability, right. तो ये जो सारी चीजें हैं बेटा, ये वो फैक्टर्स हैं जो कि डायरेक्टली हमारे crop variety improvement से एसोसिएटेड हैं और इन्हीं चीजों को हमने आज डिटेल में देखना है। तो let's just start with the very first one, that is higher yield, right. अब हायर यील्ड से हम क्या समझ रहे हैं? हायर यील्ड नाम से ही आधी चीज तो बेटा क्लियर हो गई कि हमें यहाँ पे क्या चाहिए, मतलब कि मैं ये चाह रही हूं कि जो मैं पौधा उगा रही हूं, राइट, इसका होना चाहिए गुड प्रोड्यूस। मतलब कि अब इसका क्या मतलब है मैम? तो बेटा जो भी हम कमर्शियल लेवल पे, राइट, चाहे कमर्शियल लेवल की बात करें, मतलब कि अगर मैं कोई क्रॉप उगा रही हूँ और उससे मार्केट में बेच रही हूँ, राइट, कमर्शियल अगर हम बोले तो crops that are grown, grown to be sold in market, ठीक है, जब ऐसा करते हैं तो उन्हें हम कमर्शियल क्रॉप कहते हैं। तो जब हम कमर्शियल और पर्सनल लेवल पे कोई क्रॉप उगा रहे हैं तो हम चाहते हैं दैट इसकी हायर प्रोडक्टिविटी हो, मतलब कि ये जो है इसकी क्वांटिटी जो है हाई होनी चाहिए। मतलब क्या बोल रहे हैं हम, हाई क्वांटिटी जो है वो होनी चाहिए। और हाई अगर इसकी क्वांटिटी होगी, हाई क्वांटिटी होगी तो क्या होगा, ऑब्वियसली हायर क्वांटिटी की वजह से पॉपुलेशन जो है वो अच्छे से सर्व की जाएगी, है ना, population will be served better. ज्यादा फूड होगा तो ज्यादा जनता को मिलेगा, है ना, हंगर की वजह से जो डेथ होती है वो कम हो जाएगा। इसीलिए बेटा हायर प्रोडक्शन जो है वो इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे सवाल आता है कि ठीक है, आपने कह दिया कि higher production is important, but किस चीज की प्रोडक्शन? तो ऑब्वियसली अपने क्रॉप्स की प्रोडक्शन आएगी, और क्रॉप्स में भी अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली जो अपना फूड वाला है बेटा, चाहे हम सीरियल्स की बात कर लें, ठीक है, चाहे हम वेजिटेबल्स की बात कर लें, या फिर हम फॉडर की बात करें, ऑब्वियसली जो गाय भैंस हमने रखा है उनको भूखे थोड़ा मारना है, उन्हें भी तो खाना देना है ना, तो उनके लिए जो क्रॉप उगती है उन्हें हम फॉडर क्रॉप कहते हैं बेटा। और इन्हीं चीज़ों की पैदावार जो है वो हमें बढ़ानी है, ताकि चाहे एनिमल के लिए फूड हो चाहे ह्यूमन के लिए फूड हो, वो अच्छे से अवेलेबल रहे, ठीक है। तो ये है पर्पस अपने हायर यील्ड का, एंड आई होप दैट यहाँ तक जो चीजें हैं वो सबको क्लियर हो गई होंगी। अगर हो गई हैं तो बने रहिए यहाँ पे, क्योंकि अब हम चल रहे हैं आगे टुवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट। अब ये नेक्स्ट पॉइंट है इम्प्रूव्ड क्वालिटी। तो इसी को अगर तुम पिछले वाले पॉइंट से लिंक करो तो ये सोचना तो बिल्कुल बनता है कि भाई मैं कह रही हूँ कि ज्यादा पॉपुलेशन है तो ज्यादा लोगों को खाना मिलना चाहिए। अब इसका ये मतलब तो नहीं है ना कि तुमने ज्यादा उगाने के चक्कर में क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लिया। There should never ever be compromise in the quality, क्योंकि quality is something that matters more, है ना। तो तुमने खाना ज्यादा उगाया लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, मतलब कि अगर आप कह रहे हैं कि आप दाल लेके आए, उस दाल में प्रोटीन ही नहीं है, तो क्या फायदा हुआ ऐसी दाल खाने का, है ना। दाल तो लोग खाते ही इसलिए ताकि उन्हें प्रोटीन मिले। अगर आप आटा लेके आए, है ना, दिस इज समथिंग जो बहुत लोग अपने घर से रिलेट कर सकते हैं। अगर आप आटा लेके आए और वो आटा जो है वो बारीक नहीं है, वो गुथ नहीं रहा प्रॉपरली, या फिर जब आप उन्हें सेकना शुरू करें तो वो सेक नहीं रहा प्रॉपरली, तो ऐसा आटे का क्या फायदा, है ना। अगर आप चावल लेके आए और वो चावल के दाने पत्थर हैं, पत्थर जैसे हैं, मतलब वो पक ही नहीं रहे हैं या फिर कोई टेस्ट ही नहीं है, खराब टेस्ट है, तो you are not going to like it, right. That is why quality matters. तो जब हम बात कर रहे हैं इंप्रूव्ड क्वालिटी की बेटा, तो ये जो क्वालिटी है दिस इज समथिंग जो क्रॉप टू क्रॉप डिफर करती है, ठीक है। मतलब कि अगर हम बात करें दाल की, राइट, यहाँ एग्जाम्पल ले लेते हैं। If we talk about pulses, तो ऑब्वियसली हम चाहते हैं कि जो हमने दालें ली हैं it should have high protein, है ना, प्रोटीन की मात्रा जो है उन दाल में ज्यादा हो। अगर हम बात कर रहे हैं वीट की, यानी कि जो अपना गेहूं है, हम चाहेंगे दैट गुड बेकिंग प्रॉपर्टी हो, कि जब तुम इसको पका रहे हो तो ये अच्छे से जो है ये पक जाए, राइट। तो ये वाले जो बेटा अपने फीचर्स हैं, इन्हीं फीचर्स के थ्रू हम कह रहे हैं कि ठीक है भाई, ये जो है ये सही है। तो इसके अलावा अगर और एग्जांपल्स देखो, है ना, मतलब पल्सेस हो गए और, अम, वीट तो हो ही गया, तुम चलो फ्रूट का एग्जांपल देख लो, है ना। फ्रूट्स में हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे, तुम आज फ्रूट लाए कल खराब हो गया, कोई मतलब बना नहीं बना, राइट। तो इस फ्रूट की गुड शेल्फ लाइफ होनी चाहिए, मतलब कि ये कुछ दिन तो सही से चले। और ऑब्वियसली जब हम ये सारी चीजें अटेन कर लेंगे तो अल्टीमेटली जो हमारी क्रॉप आएगी उसकी क्वालिटी अच्छी होगी, और क्योंकि उसकी क्वालिटी अच्छी है तो इससे जो है पॉपुलेशन का ही फायदा है। तो इसीलिए हमें अपने क्रॉप में इम्प्रूवमेंट चाहिए, ताकि अगर हमने उन्हें इम्प्रूव किया तो हमारी लाइफ अल्टीमेटली जो है वो इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है। So this is something that we understand when we are talking about the improved quality of the products. Now अगर हम आगे चलें, यहाँ आ जाता है बायोटिक एंड एबायोटिक रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस तो हम बाद में देखेंगे, उससे पहले एटलीस्ट ये देख लेते हैं कि बायोटिक और एबायोटिक क्या होता है। बायोटिक क्या है बेटा, ये लिविंग कंपोनेंट्स होते हैं लिविंग कंपोनेंट्स हैं अपने एनवायरनमेंट के, ठीक है, ऑफ एनवायरनमेंट। अब इसमें हम क्या बात कर रहे हैं, बायोटिक से हम क्या बात कर रहे हैं, तो बायोटिक में बेटा देखो अलग अलग पेस्ट्स हो सकते हैं, है ना, अलग अलग जो पेस्ट्स हैं यानी कि कीड़े मकोड़े हैं वो हमारे प्लांट को हार्म कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बोले बायोटिक में क्या आ जाएगा, बीज आ जाएंगी, बर्ड्स आ जाएंगे। अगर कोई पौधे में फूल उग रहा है, राइट, फूल तो चलो ठीक है, अगर फ्रूट उग रहा है, बर्ड आके खा जाए सारी की सारी, है ना, तो उस चीज से तो कोई फायदा ही नहीं हुआ, राइट। तो वो वाले जो फैक्टर्स हैं वो अपनी बायोटिक फैक्टर्स में आ जाएंगे। इसके अलावा अगर हम और भी एग्जांपल्स की बात करें तो यहाँ पे और क्या आ जाएगा, पेस्ट की वजह से क्या होती है, डिजीजेस होती हैं, राइट, है ना, तो डिजीजेस जो है वो भी आ जाएंगे। इसके अलावा और अगर हम बोल रहे हैं तो इंसेक्ट्स, है ना, बीज वगैरह है, वो भी प्लांट्स को हार्म कर सकती है, राइट। तो जो भी लिविंग कंपोनेंट्स है एनवायरनमेंट, जैसे कि पेस्ट, डिजीज, इंसेक्ट्स, इन चीजों की वजह से अगर प्लांट को कोई हार्म हो रहा है तो वो हमको नहीं चाहिए। इसीलिए हम चाहेंगे कि प्लांट इन चीजों के लिए, इन चीजों के अगेंस्ट अपने अंदर रेजिस्टेंस जो है वो डेवलप कर लें। अब इसके अलावा अपने पास दूसरी चीज है दैट इज एबायोटिक रेजिस्टेंस। तो एबायोटिक अगर हम फैक्टर्स की बेटा बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, these are the non living component, non living component of same अपना एनवायरनमेंट। अब इसमें पता है क्या आता है, इसके अंदर तो ऑब्वियसली सॉइल क्वालिटी वगैरह आएगी, लेकिन इसमें अगर हम बोलेंगे तो इसमें जो भी नेचुरल चीजें हो रही है, चाहे ड्राउट आ जाए, सूखा ही पड़ गया भाई, जब सूखा ही पड़ गया तो प्लांट कैसे सरवाइव करेगा, या एक्स्ट्रा पानी आ जाए मतलब कि फ्लड हो जाए, या फिर एक्सेसिव रेनफॉल हो जाए, राइट, ये वाली जब चीजें होंगी इन कंडीशंस में कैसे जो हमारा प्लांट है वो सही से चलेगा, राइट। तो हम चाहते हैं कि जो हमारे प्लांट्स हैं वो बायोटिक चाहे एबायोटिक, इन फैक्टर्स की वजह से रेजिस्टेंट। तो इसमें अगर हम एग्जाम्पल की अगर बात करें, राइट, कि क्या चाह रहे हैं मैम हम इसमें, है ना, तो देखो अगर मैं कोई ऐसा प्लांट उगाऊं, राइट, जो कि ऐसा है अगर उसको ज्यादा मतलब लेट्स से पानी नहीं मिल रहा है ना, तो वो तब भी सरवाइव कर जाए, उस पे सूखे का ज्यादा असर ना हो। बट ऑब्वियसली ऐसा कतई पॉसिबल नहीं है कि जहां बिल्कुल पानी नहीं है तो वहां जाके खेती कर लो, राइट। वहां पे खेती उस एक पर्टिकुलर चीज की होगी, हर चीज हर जगह नहीं उगाई जाती, राइट। लेकिन हम प्लांट्स को इस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं, इस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं कि एटलीस्ट एक पर्टिकुलर एक्सटेंड तक वो इन बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर से डील कर सके और वहाँ सर्वाइव जो है वो कर सके, ठीक है। So this is something that we mean जब हम बात करते हैं बायोटिक एंड एबायोटिक रेजिस्टेंस की। Now next point and very very important, इसमें हम क्या बोल रहे हैं, चेंजेस इन मैच्योरिटी ड्यूरेशन। तो पहली बात, मैच्योरिटी ड्यूरेशन क्या होती है, तो इसको हम बेटा कहते हैं time taken by a plant to, to get fully mature, ठीक है, मैच्योर कह लो या फिर एकदम से जैसे फसल पक गई है ना, वो हम बोल रहे हैं यहाँ पे कि एक प्लांट ने कितना टाइम लिया छोटू से प्लांट से एकदम पकी हुई फसल बनने में, दैट will be उसका मैच्योरिटी ड्यूरेशन। अब सोचो जब तुम प्लांट लगाओगे तो तुम ये थोड़ा चाहोगे कि भाई मैंने फसल अभी लगाई है तो साल भर बाद पके, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। ऐसा हम नहीं चाहेंगे। हम चाहेंगे कि जो क्रॉप्स हम लगा रहे हैं वो जल्दी से जल्दी मैच्योर हो जाए, जल्दी से जल्दी हम उसकी हार्वेस्टिंग कर दें और मार्केट में बेच दें, ताकि पॉपुलेशन को भी मिल जाए और हमको भी पैसा मिल जाए, है ना। तो जब हम ऐसा सोचेंगे तो उस टाइम पे हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए लेस मैच्योरिटी टाइम, ठीक है, कि एक जो पौधा है वो जल्दी जल्दी मैच्योर हो जाए। अगर मैंने लगाया है तो दो तीन महीने में मुझे उससे अच्छी खासी फसल मिल जाए, जिससे कि मैं एक ही सीजन में या तो एक ही क्रॉप की ज़्यादा पैदावार ले लूं। मतलब राइस अगर मैं उगा रहा हूँ, लेट्स से कि अगर मैंने एक फील्ड में राइस लगाया है तो उसको यूजुअली छः महीने लग रहे थे, जो कि लगते नहीं है। मतलब एग्जाम्पल ले लो कि अगर उसको छः महीने लग रहे थे तो मैंने तो एक सीजन में सिर्फ और सिर्फ राइस उगाया, है ना। लेकिन वहीं अगर मैं ऐसे सीड्स यूज करूँ जिससे कि जो मेरा प्लांट है, जो मेरा क्रॉप है वो दो महीने में तैयार हो जाए, तो बचे हुए चार महीने का उस पर्टिकुलर सीजन में आप क्या कर सकते हैं, आप उस सीजन में उगने वाली बाकी चीजें लगा सकते हैं, या फिर आप राइस लगाना वापस से ट्राई कर सकते हैं, है ना। तो ये पर्पस है हमारे नेक्स्ट पॉइंट, यानी कि ये जो पॉइंट है चेंजेस इन मैच्योरिटी ड्यूरेशन का, कि क्यों हम चाह रहे हैं कि हमारे प्लांट में हम मैच्योरिटी ड्यूरेशन चेंज करें। ऑब्वियसली इसलिए ताकि जो फार्मर्स हैं वो एक पर्टिकुलर सीजन में या तो एक से ज़्यादा क्रॉप्स ग्रो करें या फिर एक ही क्रॉप की एक से ज़्यादा फसल जो है ले सकें, right. So this is the purpose of changing the maturity duration and ultimately obviously इससे जो crop variety है वो इंप्रूव हो जाएगी। जो सीड्स मेरे पास है अगर वो जल्द ही मुझे अच्छा खासा क्रॉप दे दे तो मेरे को तो बढ़िया ही लगेगा ना, राइट। तो इसीलिए बेटा ये एक अच्छा फीचर है एक अच्छे सीड का।
नेक्स्ट, डिजायरेबल एग्रोनॉमिक ट्रेट्स। अब डिजायरेबल एग्रोनॉमिक ट्रेट्स क्या होते हैं? तो ऑब्वियसली ये वो ट्रेट्स हैं जिसमें हमारे पास जो पौधा है उसमें वो सारी की सारी खासियत होंगी जो हमें चाहिए। तो हम कैसे लिख सकते हैं? ट्रेट्स कह लो या फिर फीचर्स कह लो या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स कह लो, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स कह लो that is desired, right, या फिर wanted in a plant, right। अब इसी में अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, राइट, तो इसमें अगर हम बेटा अपने नॉर्मल क्रॉप्स की बात कर रहे हैं जो कि अपने सीरियल्स वगैरह में मिलते हैं, राइट, जैसे कि जो अगर हम सीरियल्स की बात कर रहे हैं, राइस, वीट की बात कर रहे हैं, तो हम चाहेंगे कि इसके जो प्लांट है वो शॉर्ट रहे, ज्यादा लंबाई ना हो इनकी, राइट, इनमें हम शॉर्ट प्लांट्स देखते हैं। वहीं अगर हम फॉडर प्लांट्स की बात करें, फॉडर क्रॉप की बात करें, तो ये जितने ज्यादा टॉल होंगे उतना बढ़िया है, ज्यादा लंबे लंबे हमको पौधे मिल जाएंगे, काट लेंगे तो हम आराम से जो गाय को खिला सकते हैं। अब छोटे छोटे होंगे तो फिर बहुत सारा लगेगा ना, लंबे लंबे में तो तुमने दस पेड़ काट लिए, मतलब दस पौधे काट लिए, उससे तुम्हारा एक टाइम का जो काम है वो निपट जाएगा। वहीं अगर छोटा होगा तो तुम्हें बीस चाहिए होंगे, राइट। तो इसीलिए हमें चाहिए कि कैसा ट्रेट किस प्लांट में होना चाहिए, और अगर हमने ये भी ले लिया तो ऑब्वियसली अल्टीमेटली जो हमारे क्रॉप की वैरायटी है वो तो इम्प्रूव हो गई, अपना पर्पस हो गया सॉल्व। तो बेटा ये मतलब है जब हम कह रहे हैं कि हमें डिजायरेबल एग्रोनॉमिक ट्रेट्स चाहिए, राइट। इसके अलावा इसी में हम ये भी देख सकते हैं कि एक प्लांट की क्या क्षमता है हीट टॉलरेट करने की, या फिर कोल्ड जो है, या फिर कोल्ड वेदर टॉलरेट करने की, राइट। वो आप इसमें एग्रीकल्चरल ट्रेट्स में भी कंसिडर कर सकते हैं। अदरवाइज जो हमने ये वाला पॉइंट देखा था, abiotic and biotic resistance, drought, flood, rainfall, heat and cold, ये भी इसी में आप ऐड कर सकते हैं। नाउ अगर हम आगे चलें तो अपने पास आ जाता है वाइडर अडेप्टेबिलिटी। ऑब्वियस सी चीज है, बहुत ऑब्वियस चीज है कि वो क्रॉप्स आएंगे इसमें जो कि अलग-अलग कंडीशंस में सरवाइव कर सके। अब ऑब्वियसली सोचो, राइस का तुमने क्रॉप लगा दिया, राइस के क्रॉप को वैसे पैडी कहते हैं, है ना, तो तुमने पैडी का जो क्रॉप है वो लगा दिया। अब हमें ये पता है कि पैडी जो है वो खरीफ क्रॉप है, मतलब कि वो रेनी सीजन में उग रही है, है ना। तो अगर मान लो किसी दिन बारिश नहीं हुई, भाई एक दिन बारिश नहीं हुई, दो दिन बारिश नहीं हुई, इनफ पानी नहीं मिला, पौधा मर जाएगा, है ना।
लंबे टाइम तक अगर हुआ कि पानी आ ही नहीं रहा, बारिश हो ही नहीं रही, तो पौधा मर जाएगा। लेकिन अगर एक दो दिन बारिश नहीं हुई और पौधा मर गया तो कोई फायदा है उस प्लांट का? नहीं, है ना। तो एक तो टाइम ड्यूरेशन में कैसे प्लांट परफॉर्म कर रहा है, मतलब जो उसको चीजें मिल रही हैं उसमें कैसा परफॉर्म कर रहा है। अपार्ट फ्रॉम दैट, जब जगह चेंज हो रही है, जब लोकेशन चेंज हो रही है, तो क्या हमारा प्लांट वहां पे उग पा रहा है? अगर हाँ तो आपने बहुत बढ़िया पौधा चुना है, ठीक है। तो वाइडर अडेप्टिबिलिटी, तो वाइडर अडेप्टेबिलिटी की जब हम बात कर रहे हैं तो हम ये कह रहे हैं ये बेटा वो क्रॉप होंगे that can adjust in different location और वेदर फिनोमिनन, वेदर में जो चेंजेस चेंजेस हो रही है ना उनमें, राइट। अब हम ये नहीं कहेंगे कि भाई पक्का पक्का होना चाहिए, हम ये चाहते हैं कि ये कर ले एक अच्छे खासे एक्सटेंट तक, राइट। तो हम यहाँ पे ये भी ऐड कर देंगे टू अ ग्रेटर एक्सटेंट, ठीक है। तो ये हमारा पर्पस है जब हम कह रहे हैं वाइडर अडेप्टेबिलिटी की, जो पौधा है वो अच्छे से अडेप्ट कर सके और देख सके कि कैसे कैसे जो अलग-अलग तरीके से चीजें हैं वो हो रही हैं। तो यही चीज जो है ये मैटर करती है। एंड अल्टीमेटली अगर हमने ये सारे फीचर्स यानी कि वाइडर अडेप्टेबिलिटी हो जाए, चाहे मैच्योरिटी टाइम हो जाए, चाहे हम क्वांटिटी की बात करें, क्वालिटी की बात करें, एबायोटिक एंड बायोटिक फीचर से रेजिस्टेंस की बात करें, अगर हमने ये सारे फीचर्स अपने क्रॉप में डाल दिए और हमें ऐसा क्रॉप मिल जाए तो अल्टीमेटली हमारा तो फायदा ही फायदा है। कम टाइम में ज्यादा फसल, क्वालिटी वाली है ना, और वो ऐसी जो अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस में है एडजस्ट कर पा रही, राइट। तो ये हो जाएगा तो इंसानों के तो बल्ले बल्ले है और बहुत मजे आने वाले हैं, राइट। तो बेटा ये है पर्पस हमारे, अ, crop improvement का। और अगर हम बोले कि हम कैसे उसकी वैरायटी इंप्रूव कर सकते हैं, तो ये सारे के सारे फैक्टर्स थे जो variety improvement के लिए हमें कंसिडर करने चाहिए। और अगर हमने ये कंसिडर कर लिया तो अल्टीमेटली हमें अच्छी खासी जो फसल है वो मिलने वाली है। और जब फसल मिल जाएगी तो पॉपुलेशन की नीड भी पूरी हो जाएगी और साथ ही साथ हम काफ़ी अलग-अलग तरीके से जो चीज़ें हैं वो कर पाएंगे, ठीक है। तो ये थी बेटा आज की बात। और अगर आपको ये सारे नोट्स चाहिए तो आपको पता है कि आपको Scoreplus app download करना है, जो आपको बहुत इजीली गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। एंड ये डाउनलोड करने के बाद आप सिंपली सारे नोट्स जो हैं वो अपने पास ले सकते हैं, राइट। और इसके साथ साथ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये चीज़ है कि आपको एनसीईआरटी टाइम टू टाइम पढ़ते रहनी है।
हम वैसे भी एनसीईआरटी के पैटर्न के थ्रू ही आपको चीज़ें पढ़ा रहे हैं, but yes you can surely think कि कैसे कैसे जो चीज़ें हैं वो होने वाली हैं। तो आपको अपने दिमाग का विंडो बहुत ओपन रखना है अब, ठीक है। अब बस रट्टाफिकेशन का टाइम गया, अब इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि जो चीज़ें हम पढ़ रहे हैं उन्हें ध्यान से समझें और उस चीज़ की जड़ में जाके देखें कि ठीक है अगर ये चीज़ है तो क्यों है, राइट। तो इसी चीज़ को मैंने आपको समझाने की कोशिश करी। आई होप दैट आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी। और आप एक और चीज़ कर सकते हैं कि आप टेलीग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं, चाहे नोट्स हो चाहे टाइम टू टाइम अपडेट्स की बात हो, राइट। तो इसी नोट के साथ I am ending the session here with a note that you are going to stay happy, healthy and safe, and हम दोबारा से मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।